Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। और जैसे कि आपको पता है कि हम टैट की सीरीज़ जो है आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अनदर सीरीज़ जिसमें हम आपके लिए लेकर आए हैं 2013 में आए टैट का क्वेश्चन पेपर। काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और अगर आप देखोगे तो यहाँ से जो भी क्वेश्चन यहाँ पे आए हैं वो हमने आपको पहले भी करवाए हैं, यानी हम आपको वही सिलेबस करवाते हैं जो कि एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग होता है। काफ़ी हेल्प होगी आपको, अगर आप इन क्वेश्चंस को पढ़ोगे तो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी, जिससे कि आप ईज़िली अपने एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, process of getting silk fibre from cocoon is called as. तो अगर आपको याद होगा तो जब मैंने आपके साथ 80 क्वेश्चन डिस्कस किए थे, सॉरी 48 क्वेश्चन डिस्कस किए थे chemistry के, तो वहाँ पे ये क्वेश्चन आया था। तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर है? इसका आंसर है रीलिंग। ओके, ऑप्शन ए जो है यहाँ पे आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the conjugate acid of a H S O four one is. आपको यहाँ पे कॉन्जुगेट एसिड बताना है। अगर आपने कॉन्जुगेट एसिड और बेस नहीं पढ़े हैं तो उनको ज़रूर पढ़िए। कॉन्जुगेट एसिड एंड बेस काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। यहाँ पे केवल आपको H पॉजिटिव ऐड करना होता है और एक में आपको H पॉजिटिव जो है वो रिमूव करना होता है। तो आपके कॉन्जुगेट एसिड और बेस जो है यहाँ से आपके पास आ जाते हैं। तो जब आप कॉन्जुगेट एसिड लिखोगे तो आप यहाँ से H जो है रिमूव करोगे, तो आपके पास जो यहाँ पे बनेगा वो बनेगा आपके पास SO4 1। यहाँ पे 1 है, यहाँ पे इन्होंने गलत लिखा है। अगर यहाँ पे आप 1 को नहीं भी लिखोगे तो ये नहीं है, यहाँ पे आप प्लस वन लिख सकते हैं, इसके ऊपर जो भी चार्ज है। तो आपके पास जो राइट आंसर आएगा वो आएगा option number A. Next question number third है हमारे पास, in fire extinguisher we use. तो आपको पता होगा, एक तो हम कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं CO2, और यहाँ पे हम और क्या यूज़ करते हैं, हम यहाँ पे यूज़ करते हैं बेकिंग पाउडर, जिसे आप सोडियम बाइकार्बोनेट कह सकते हैं। तो यानी NaHCO3 हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास chlorophyll contain a metal. Chlorophyll में कौन सा मेटल जो है वो प्रेजेंट होता है, तो उसमें प्रेजेंट होता है आपके पास मैग्नीशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मेटल आर मेलेबल इज.
यानी जो आपके पास मेटल हैं उन्हें आप मेलेबल कब कह सकते हैं? जब आप उन्हें पीट पीट कर एक थिन शीट में कन्वर्ट कर दें। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which part of a candle flame has highest temperature? कि कैंडल की कौन सी फ्लेम है जिसका टेम्परेचर जो है सबसे हाई होता है? तो आप देखोगे जो कैंडल की फ्लेम है वो आपके पास कुछ इस टाइप में बनी होती है। आपके पास दो, दो तीन पार्ट जो है यहाँ पे प्रेजेंट होंगे, बट जो आउटर पार्ट होता है अगर आप देखोगे तो वो एकदम जिस तरह से आपकी एलपीजी होती है उसके कलर में होता है। It mean वो सबसे ज़्यादा प्योरेस्ट होता है, उसमें कार्बन का पार्ट सबसे कम है। That is called outer part. Outer part जो होता है उसका टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट है आपके पास product of neutralisation of acid and base. जब आप एसिड और बेस को न्यूट्रलाइज करते हैं तो आपके पास क्या प्रोडक्ट बनता है? तो हमारे पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा salt and water. Option A जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास C H three C H double bond C H two is the monomer, what will be its polymers. आपके पास यहाँ पे मोनोमर्स है, उसका पॉलीमर्स क्या होगा आपके पास? तो आपका जो पॉलीमर बनेगा वो बनेगा पॉलीप्रोपाइलीन। ओके, ऑप्शन बी जो है यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास number of electron in 18 M L of water, density आपको यहाँ पे गिवन है। आपके पास 18 एम एल वाटर है, आपको बताना है कि उसके अंदर जो है कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं। डेंसिटी आपको पता है तो डेंसिटी का फार्मूला आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, मगर यहाँ पे आपको केवल नंबर ऑफ जो भी मॉलिक्यूल्स हैं वो पूछे गए हैं। तो यहाँ पे जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास राइट आंसर बनेगा six point zero two into ten raise to power twenty four. अगर यहाँ पे 18 ग्राम पूछा होता तो आपके पास जो एवोगैड्रो नंबर हैं ये उसके बराबर होते, मगर यहाँ पे आपके पास 18 एम एल है। आपको सबसे पहले डेंसिटी के अकॉर्डिंग इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा इन ग्राम्स में कि अगर आपके पास 18 एम एल है तो इसमें आपके पास कितने ग्राम्स जो हैं प्रेजेंट होंगे। नेक्स्ट है आपके पास which among the following is most ionic. यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा आयनिक आपके पास कौन सा है। तो यहाँ पे जो आपके पास सबसे ज़्यादा आयनिक है वो है एम एन ओ। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास During depression in freezing point which of the following are in equilibrium. जब आपके पास डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट होता है तो वो कौन सी टर्म है जो आपकी आपके पास इक्विलिब्रियम में होती है? तो वो होता है आपके पास liquid solvent and solid solvent जो है आपके पास इक्विलिब्रियम कंडीशन में आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 132, in an electrolytic cell flow of electron is from. जो आपके पास एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल होता है, आपको यहाँ पे बताना है इलेक्ट्रॉन किस तरफ फ्लो करते हैं। तो इलेक्ट्रॉन जो है उनका फ्लो जो आपके पास करंट फ्लो होता है उससे अपोजिट होंगे। जैसे कि आपको पता है पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो आपके पास जो इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ को फ्लो करते हैं, वो करेंगे नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ फ्लो, बट जो करंट है आपके पास वो अपोजिट फ्लो करेगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपके पास बनेगा वो बनेगा cathode to anode in a solution. Okay, जहाँ पे कंसंट्रेशन डिक्रीज होगी वो उसी की तरफ फ्लो करना शुरू कर देंगे। नेक्स्ट है आपके पास correct order of coagulation power among the following is. तो कोगुलेशन पावर जो है बेसिकली चार्ज के ऊपर डिपेंड करती है, जितना ज़्यादा चार्ज होगा उतनी ही ज़्यादा जो कोगुलेशन पावर उसकी होगी। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपके पास जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, सही ऑर्डर आपके पास यही है। नेक्स्ट है आपके पास which of the following atom has the smallest size. तो अगर आप इनको कंपेयर करोगे तो सबसे पहले जो भी आपके पास अल्कली मेटल आएगा वो आपके पास है ली ना की रब से फरियाद, इस तरह आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट आएगा बेटा मांगे कन्या सुंदर बाप राजी, तो इस तरह जो साइज़ है वो आपको पता है स्मॉल होता है, नीचे की तरफ साइज़ जो है इंक्रीज़ होगा। तो जो आपके पास सेकंड सीरीज में आएंगे उन्हीं का साइज़ आपके पास छोटा होगा। तो राइट क्या आंसर होगा आपके पास बेरिलियम। नेक्स्ट है आपके पास correct order of acidic strength. अब एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी ज़्यादा होगी किसकी कम होगी, जो इजीली ब्रेक हो जाएगा उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो है आपके पास वो ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा B B R three, B C L three and B F three. तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे आपके पास राइट है। नेक्स्ट है हमारे पास identify the wrong statement regarding C U S O four, यानी कॉपर सल्फेट के केस में आपको यहाँ पे बताना है कि गलत स्टेटमेंट कौन सी है। It give C L two on react with K C L, तो ये आपके पास गलत स्टेटमेंट है। बाकी आपके पास सारी के सारी राइट स्टेट। नेक्स्ट है हमारे पास the oxidation state of iron in F E H two O five N O S O four. तो यहाँ पे आपको ऑक्सीडेशन निकालनी है। तो ऑक्सीडेशन मैंने आपको पहले भी वीडियोस करवाई है ऑक्सीडेशन निकालने की, तो यहाँ पे केवल आपको इनकी वैल्यूज़ डालनी है।
आयरन की एक्स लिख दीजिए, वाटर की ज़ीरो होगी। तो इस तरह से आप इनको पुट कर सकते हैं और जो यहाँ पे आपके पास राइट आंसर बनेगा वो बनेगा option number B, not C. Option number B जो है यहाँ पे आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास आईपीसी नेम। यहाँ पे आपको कंपाउंड गिवन है, आपको इसका आईपीसी नेम लिखना है। कंपाउंड थोड़ा आपको दिखेगा नहीं, थोड़ा सा यहाँ पे जो क्लियर नहीं है। तो यहाँ पे जो आपके पास स्ट्रक्चर है वो है आपके पास C H three C double bond O C H C H thrice two. तो यहाँ पे जो है ये भी आपके पास जो है सी एच ही है यहाँ पे, तो इसको आप सी एच थ्री करके इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पे आपके पास जो भी लॉन्गेस्ट चेन होगी वो आप उसको सिलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे वन टू थ्री फोर, तो फोर की आएगी यानी methane, ethane, butane, propane and butane. तो यहाँ पे जो आपके पास राइट आंसर बनेगा वो बनेगा three methyl but two one. Okay, यहाँ पे आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास 139, which among the following is strongest acid. यहाँ पे आपको स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड बताना है कि स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड आपके पास कौन सा है। तो ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड जो है आपके पास सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। नेक्स्ट है आपके पास carbonyl test is given by, जो कार्बोनाइल टेस्ट है वो कौन सा कंपाउंड देता है, तो वो आपके पास है C H three C H two N H two. Option number A जो है यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is liquid at room temperature. तो रूम टेम्परेचर के ऊपर कौन सा जो केमिकल है वो लिक्विड होता है, वो आपके पास होगा ब्रोमीन। ब्रोमीन एक ऐसी हेलोजन है जो कि रूम टेम्परेचर के ऊपर आपके पास लिक्विड फॉर्म में होगी। नेक्स्ट है हमारे पास an aqueous solution of C U S O four is, जो आपके पास सी यू एस ओ फोर का एक्वस सोल्यूशन होता है वो कैसा होता है, वो होता है आपके पास एसिडिक इन नेचर। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following depend upon temperature. तो आपने अगर वीडियोस नहीं देखी है तो आपको बता दूँ जो आपके पास वॉल्यूम होता है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, तो मोलैरिटी जो है आपके पास टेम्परेचर डिपेंडेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास when sodium metal is dropped into water which of the following is not true. तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है क्योंकि एनर्जी रिलीज होती है। सॉल्यूशन जो है बेसिक बनता है क्योंकि वहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है वहाँ पे फॉर्म होता है। एच टू गैस लिबरेट होती है जो कि हीट प्रोड्यूस करती है। तो राइट आंसर है ए। जो एन ए है वो वहाँ पे आपके पास जो वन नहीं होता। नेक्स्ट है आपके पास the strong Lewis acid is तो स्ट्रॉन्ग लुईस एसिड कौन सा है यहाँ पे आपके पास? वो है आपके पास बी आई थ्री नेक्स्ट है आपके पास which of the following species do not contain coordination covalent bond यहाँ पे वो कौन सा कंपाउंड है वो जो कि आपके पास कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो है आपके पास फॉर्म नहीं करता या जिसमें वो प्रेजेंट नहीं है। तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड या बॉन्ड कौन से होते हैं जहाँ पे दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन जो हैं एक के द्वारा ही शेयर किए जाते हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपके पास बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर डी यानी प्लस सी एच थ्राइस यहाँ पे आपके पास जो है कोवलेंट बॉन्ड बनेगा। और यहाँ पे पूछा गया था does not contain a coordination covalent bond. Next है आपके पास what is not true about zinc metal zinc two positive ion it does not give various oxidation state zinc two positive ion is diamagnetic तो आप इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख के लिख सकते हैं। तो यहाँ पे बनेगा zinc metal is very hard metal. Next है आपके पास the gas which cause Bhopal gas tragedy तो आपको पता है मिथाइल आइसोसाइनाइड जो साइनाइड ग्रुप है वो आइसो पोजीशन के ऊपर प्रेजेंट होगा। तो right answer is option number C C H three N double bond O double bond sorry double bond O and C okay next है आपके पास एटीपी मॉलिक्यूल यानी adeno sorry adeno tri phosphate molecule does not contain तो ऑप्शन नंबर ए जो यहाँ पे राइट आंसर है, बाकी सारे के सारे जो हैं इसमें प्रेजेंट होते हैं। एंड लास्ट है अस्कॉर्बिक एसिड इज़ तो अस्कॉर्बिक एसिड आपके पास कौन सा होता है? वो होता है विटामिन सी तो विटामिन से रिलेटेड हर बार जो है क्वेश्चन आता है। तो गाइज़ यहाँ पे हमने जो भी 2013 में chemistry के क्वेश्चन आए थे वो आपके साथ स्टडी किए। अगर आपको लगता है कि कहीं किसी क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ हो गई हो या इसका आंसर नहीं होगा तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हम आपके कमेंट को पिन करके सबसे ऊपर लगाएंगे ताकि जो भी क्वेश्चन गलत हो बाकी स्टूडेंट्स उसे गलत ना करें, क्योंकि गलती किसी से भी हो सकती है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.